हेलो दोस्तों, एस आर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी का स्वागत है। जो नए मैकेनिक होते हैं दोस्तों, जो इलेक्ट्रॉनिक के काम सीखना चाहते हैं दोस्तों, या इलेक्ट्रॉनिक का किसी भी या इलेक्ट्रॉनिक का किसी भी वायर को काटना चाहते हैं या छीलना चाहते हैं दोस्तों, या उसको मालूम नहीं होता है कि किस जगह से काटते हैं, किस तरह से छीलते हैं दोस्तों, या गलती से वायर कट जाता है दोस्तों, तो इस वीडियो को ज़रूर देखें दोस्तों अपने नॉलेज के लिए दोस्तों। इस तरह से जो कि ये पाई का कटर है दोस्तों, इस तरह से देख लीजिए, ये है आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा दोस्तों, आपको वायर काटने और छीलने के लिए दोस्तों। जो कि इसका यूज करने अगर आपको जानना चाहिए दोस्तों, जो कि हर मैकेनिक को जानना चाहिए या हर किसी को भी जानना चाहिए दोस्तों, तभी ये आपके घर में भी किसी चीज़ को काट सकते हैं या किसी को भी छील सकते हैं या किसी को भी कुछ कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इस होल में इसको क्यों दिया रहता है दोस्तों, इस स्क्रू या ये नट को देखिए, ये वाला को, इसका क्या मतलब होता है दोस्तों, और इस छेद का क्या मतलब होता है जहाँ इस जगह पे। इसका नाम तो है दोस्तों कटर, लेकिन इसके काटने का नहीं है दोस्तों, बस इसमें काटने का भी है और इसमें छीलने का भी है दोस्तों। ये देखिए जो इस होल को, इस होल को छीलने के लिए ये देखिए इस तरह से, जैसे मैंने एक वायर लिया, इसको अब छीलना है इस होल से। ये देखिए इस तरह से करते जाएंगे कट जाएगा इस तरह से। इस तरह से आपसे भी कट जाता है वायर, तो देख लीजिए वीडियो को। जैसे आपको इस तरह से करना है, थोड़ा सा इसको तिरछा करना है और हल्का सा करना है इस तरह से, इस तरह से, और इसको खींच देना है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से, तो इसका वायर जो नहीं कटेगा और इसका ऊपर का कवर हमारा बाहर निकल जाएगा छील के। और इस तरह से अगर कर देते हैं इस साइड में, जैसा देख रहे हैं इस साइड देख सकते हैं, यहाँ पे करोगे तो पूरा कट जाए। और इस जो गड्ढा है ना, एक गड्ढा के बीच में अगर करोगे दोनों को इस तरह से, तो इस तरह से इसको छील के निकाल सकते हो। और पूरा प्रेस कर दोगे तो ये कट जाएगा वायर, पूरी तरह से प्रेस करोगे तो कट जाएगा वायर। इसको आपको हाफ प्रेस करना है, इतना प्रेस करना है हाफ कि इसका होल को देखिए जितना मोटा आपका ये अंदर का वायर रहता है, देखिए इस तरह से आपका इतना मोटा अगर वायर है तो इस तरह से आपको इतना ही गैप करके आपको छीलना पड़ेगा। इतना दबाइएगा, उसके बाद में जैसे देख रहे हैं इतना दबाने के बाद में इसको इसे खींचना है। ये नहीं कि आप पूरा दबा दोगे तो ये कट जाएगा वायर आपका इस तरह से। ये देखिए ये छोटा वाला वायर अभी निकल गया इस तरह से, इस तरह से। जितना दबाओगे उतना कट जाएगा, जितना हाफ दबाओगे, जितना तार की मोटाई है उतना कम दबाओगे तो उतना कम ही कटेगा। ये देखिए इस तरह से। जैसा कि इसको आप नए मैकेनिक होते हैं जिसको कुछ भी नहीं पता होता है कि इस तरह से कैसे हम सेट कर पाएंगे, तो ये स्क्रू इसके लिए दिया हुआ होता है। ये देखिए इस स्क्रू, जो कि इस स्क्रू को आपको खोल लेना है पेचकस की सहायता से, इस तरह से इसको खोल लेना है इस तरह।
और आपको जितना मोटा वायर कटिंग करना है, जैसे आपको इतना वायर कटिंग करना है, इतना मोटा का, तो इतना मोटा कटिंग करने के लिए दोस्तों आपको इतना होल चाहिए। ये देखिए इतना मोटा वायर है आपका तो इतना होल चाहिए, तो आपको इसको इस जगह पे लेके इस जगह इस तरह से टाइट कर देना है। इस तरह से, इस तरह से टाइट करोगे तो ये यहाँ से देखिए इससे ज़्यादा अंदर नहीं जाएगा कितना भी दबाएंगे तो। ये देखिए इस तरह से। और जब इसको और छोटा करना रहेगा तो इसको इस तरफ से ले आएगा, जैसे इतना, जैसे इस तरह से बारीक वायर रहेगा तो आपको इतना तक कर सकते हैं। जैसे देखिए इससे ज़्यादा ये नहीं जाएगा तो ये वायर हमारा नहीं कटेगा। तो इस चीज़ को अगर कर लेते हैं सेटिंग तो आपका वायर भी नहीं कटेगा और आपका आसानी से छिल भी जाएगा और इस जगह पे आपका वायर भी कट जाएगा। इस जगह पे, इस जगह पे काट सकते हैं और इस जगह से छील सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। तो ये बहुत ही आसान काम को कर देता है दोस्तों। आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक वायर या किसी भी काम को करते हैं तो ये आपको बहुत ही हेल्पफुल करेगा, आपके समय बचाएगा, आपका काम सही तरीक़ा से करके देगा दोस्तों। ये कटर दिखने में छोटा सा है दोस्तों, लेकिन इसका बहुत ही यूज होता है दोस्तों और बहुत ही फ़ायदा करके देता है ये कटर। इसको आप एक घर में ख़रीद के रख लीजिएगा दोस्तों। अगर किसी भी, अगर मैकेनिक नहीं है फिर भी आप इसको अपने घर पे रख लीजिएगा दोस्तों। किसी भी वायर को काटना है या किसी को छीलना है या किसी चीज़ को भी कुछ करना है तो इस तरह से आप घर में भी कर सकते हैं। जैसे देख सकते हैं इसमें कितनी आसानी से छील सकता है, देखिए इस तरह से, इस तरह से देखिए। और आपका काटना है तो पूरा टिप में काट लीजिएगा, इस तरह से कट जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको तो आपको पता चल गया, ये plier होता है दोस्तों। plier आपको सभी के घर में भी मिल जाएगा दोस्तों, किसी न किसी चीज़ के लिए आप खरीद के रखे ही होते हैं। इस चीज़ को भी देख लीजिएगा। तो इसका काटने का तरीका देख लीजिए। इस पॉइंट को क्यों दिया रहता है, इस वाला पॉइंट को, इस वाला, इस पॉइंट को क्यों दिया रहता है, इस पॉइंट को क्यों दिया रहता है और इस पॉइंट को भी क्यों दिया रहता है। plier में इतने सारे हैं तो इतने सारे होल के, इतने सारे के इसका क्या यूज होता है। तो चलिए आप सीख लीजिए और अपने लाइफ में किसी तरह से भी इसका यूज करके देख लीजिएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसका पहले बता रहा हूँ इस जगह का। जैसे आपको मान लीजिए इस तरह से एक कील आएगा, कील आया या कुछ भी आया, जैसे हार्ड किसी वायर को काटना है या किसी को जो काटना रहता है तो इस जगह पे आप काटने के लिए यहाँ भी दिया हुआ है। ये देखिए इस जगह पे भी काटने के लिए दिया हुआ है, लेकिन इस जगह पे आप इतना मोटा को भी आप काटोगे ना तो यहाँ तो आपको बहुत ज़ोर से दबाना पड़ेगा, जो कि आप दबा भी नहीं पाएंगे और काट भी नहीं सकेंगे। इस, इस जगह पे रखेंगे तो जितना भी दबाएंगे इतना दबाएंगे कि ये कटने के लिए तैयार ही नहीं होगा। आप दबाते दबाते आपका हाथ दुख जाएगा। लेकिन आप इसी चीज़ को अगर इस जगह पे लगाते हैं, जैसे ये ये घाट जो दिया रहता है दोनों साइड देखिए, अगर अच्छी कंपनी का plier आप रखेंगे या ख़रीदेंगे तो इसमें अच्छी तरीक़ा से ये रहेगा दोस्तों। ये लोकल है दोस्तों, लेकिन इस जगह पे इसका यूज इस तरह से होता है। जो वायर को काटने के लिए किसी मजबूत वायर को या स्टील का कुछ भी वायर होता है दोस्तों, उसको काटने के लिए आप इस जगह पे रखेंगे और इस तरह से इस तरह से करके इस तरह करेंगे तो ये यहाँ से कट जाएगा, आसानी से कट जाएगा। ज़्यादा आपको मेहनत करना नहीं पड़ेगा, आसानी से कट जाएगा। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ एक छोटा सा एक वायर का टुकड़ा, ये देखिए ये सरिया वाइंडिंग वायर है। देखिए इस जगह पे रखेंगे, ये देखिए इस तरह से कट जाएगा, इस तरह से कट जाएगा तुरंत। और इस जगह पे इसको रखेंगे तो इसको काटने में थोड़ा हमको बहुत ज़्यादा इसमें करना पड़ेगा। ये देखिए कट भी नहीं रहा है, ये देखिए इस तरह से इसका हो गया, फिर भी नहीं कट रहा है। ये देखिए इस तरह से। लेकिन आपको अगर किसी भी और ज़्यादा हार्ड रहेगा उसको भी इस जगह पे रखेंगे और इस तरह से कट जाएगा तुरंत, आपको ज़्यादा तकलीफ़ उठाना का नहीं पड़ेगा इस जगह पे रखोगे तो। ये देखिए, और जैसा कि आपको इस जगह का भी काट सकते हैं और इस जगह पे भी काट सकते हैं। जो है भी काटने का रहेगा दोस्तों इस जगह पे काट लीजिएगा, आराम से कट जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा, परेशानी नहीं आएगा। और इस जगह पर होता है दोस्तों जो कि स्क्रू नट या बोल्ट किसी भी होता है दोस्तों, जो कि इसके आकार में या छोटा या बड़ा को इस तरह से मेंटेनेंस करके पकड़ के भी इसको खोल सकते हैं या टाइट कर सकते हैं, स्क्रू या नट हो या कुछ भी हो दोस्तों। जैसा कि इसमें भी देख सकते हैं ये है, तो इसको भी आप इस जगह पे इस तरह से रखिएगा तो इसको पकड़ के आप टाइट कर सकते हैं या लूज कर सकते हैं, जैसा इस तरह होता है। और इसका ये जो आगे का भाग है दोस्तों, इसको आप किसी भी तरह से इसको इस इस तरह से देखिए, इसको अगर मैं छोटा करना है इस साइड से तो इस जगह से इस तरह से पकड़ लीजिएगा, इस तरह से दबा दीजिएगा। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये दब के छोटा हो गया है। ये देखिए इसी तरह से, इस तरह से। तो इसका काम यही होता है कि किसी को लॉक करना होता है या किसी पेंच को लगाना होता है या किसी वायर की इस तरह से भी होता है तो उसको भी आप इस तरह से करके दबा सकते हैं। देखिए इस तरह से, इस तरह से जो कि पिन वगैरह आता है, इसका भी plier कुछ अलग आता है, लेकिन इसके भी आप इस तरह से करके पकड़ सकते हैं, दबा सकते हैं इस तरह से, इस तरह से देखिए। और किसी भी चीज़ को इस तरह से आप पकड़ेंगे तो आप इस तरह से लेके अंदर भी कर सकते हैं या उधर से आप इस तरह से पकड़ के खींच भी सकते हैं इस तरह से।
देखिए तो इन सब का यूज आप करिए। इन सब यूज करने के लिए इस सबको दिया होता है दोस्तों। अगर नहीं पता होता है दोस्तों इसलिए आप नहीं कर पाते हैं। जब पता होगा दोस्तों तो आप आपको काम करने में आसानी हो जाएगा दोस्तों, और इसी से भी आप बहुत सारे काम को कर लेंगे दोस्तों। इस तरह से देखिए, इस तरह से पकड़ने में भी आसान हो रहा है और खींचने के लिए भी काम हो जाएगा, और इस तरह से लेके किसी चीज़ में अंदर डालने या किसी करने में भी काम आ जाएगा दोस्तों। ये देखिए, ये ग्रिप काम करेगा दोस्तों। ये देखिए, जो कि इसको पकड़ने के लिए दोस्तों ये यहाँ इस जगह पे दिया रहता है, ये देखिए, ताकि ये हमारा किसी चीज़ को पकड़े या किसी चीज़ को दबाएं तो ये स्लिप ना करे दोस्तों। इसके लिए ये घाट दिया रहता है, दोनों साइड दिया रहता है देखिए। और यहाँ भी देखिए, इस बड़ी वाले जगह पे भी इसमें भी दिया रहता है ताकि स्लिप ना हो हमारा किसी वायर। ये देखिए दोस्तों, तो आई हमारा छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। अगर हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना, ताकि आने वाला इसी तरह लेटेस्ट वीडियो या किसी भी जानकारी आपको जल्दी मिल सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और या, यार दोस्ती या किसी भी अपने घर वाले या आस पड़ोस किसी भी हैं दोस्तों, उसको शेयर कर देना ताकि वो भी देख के इस तरह से अपना यूज कर सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो।